Hello friends, Madhumitar little kitchen में welcome. मैं हूं मधुमिता। आज मैं और एक न्यू रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं शेयर कर रही हूँ ये महाराष्ट्रियन स्पेशल चकली यानी मुरुक्का का रेसिपी। मुरुक्का हम लोग बनाते हैं लेकिन कभी-कभी बहुत कड़क हो जाता है। खास मेजरमेंट के साथ मैंने ये वाला रेसिपी शेयर करूँगी ताकि ये जो मुरुक्का यानी ये चकली बहुत बढ़िया सा परफेक्ट क्रिस्पी बनेगा, कड़क भी नहीं होगा, बनाना बहुत आसानी है। और बनाऊंगी चावल के आटा से। सिंपल इंग्रेडिएंट सिंपल रेसिपी, लेकिन खाने में रियली ये वाला चकली बहुत ही टेस्टी होगा, मतलब कड़क नहीं बनेगा। सो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में नई है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। चलो फिर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक डो बनाना पड़ेगा। डो बनाने के लिए मैंने यूज़ कर रही हूँ चावल के आटा। ये घर का बना हुआ सिंपल चावल का आटा है। तो दो कप मैंने चावल का आटा यूज़ कर रही हूँ। आप घर में भी बना सकते हैं, ऐसा फिर नॉर्मल जो पैकेट में मिलता है दुकान का वो भी यूज़ कर सकते हैं। दो कप चावल का आटा से मैंने डाल रही हूँ वन फोर्थ कप बेसन। बेसन का क्वांटिटी ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ी सी डाल देते हैं यहाँ पे तिल्ली, डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन को क्रश करके। ज़्यादा कुछ मसाला यूज नहीं करूँगी, जो घर में अवेलेबल मसाला होता है वही डालेंगे। डाल देते हैं थोड़ा सा ये बारीक काटा हुआ करी पत्ता। करी पत्ता को थोड़ा सा बारीक करके डालना है। डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर थोड़ी सी, और डाल देते हैं धनिया पाउडर, ज़्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी में डाल रही हूँ। और डालेंगे थोड़ी सी जीरा पाउडर, आधा चम्मच जैसा अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल रही हूँ। आप चाहे तो ऐसे ही सिंपल अदरक भी डाल सकते हैं, लेकिन अदरक लहसुन एक साथ में पेस्ट डालेंगे तो ये चकली का टेस्ट भी मस्त आता है। थोड़ी सी मैंने ग्रीन चिली का पेस्ट डाल दिया। आप डालेंगे ऑयल। जिस कप में मैंने बेसन नापा था उसी कप के मैंने वन फोर्थ कप जैसा ऑयल ले रही हूँ। ऑयल को बढ़िया सा गर्म करने के बाद ही इसमें मिलाएंगे। कच्चा ऑयल बिल्कुल ही नहीं डालना है, तो भी क्रिस्पी बनेगा। स्वाद अनुसार डाल देते हैं नमक और ऑयल को बढ़िया सा गर्म करने के बाद डाल देते हैं। चकली तभी परफेक्ट बनेगा जब इसका ऑयल का क्वांटिटी परफेक्ट होगा। तो इसी हिसाब से मोयन डालिए यानी ऑयल डालिए तो परफेक्ट ये क्रिस्पी कुरकुरा चकली बनेगा। तो ऑयल को बढ़िया सा गर्म करने के बाद ही डालने हैं और जिस कप में हम लोग बेसन नापे थे उसी कप के हिसाब से वन फोर्थ कप जैसा ऑयल डालना है। अच्छी तरह से पूरा इंग्रेडिएंट्स को मिला लेंगे हाथों की हेल्प से। उसके बाद डालेंगे पानी। पानी भी गर्म पानी डालना है। पहले मोयन का परफेक्ट हुआ कि नहीं वो भी देख लेते हैं। तो देखिए बढ़िया सा ये बाइंडिंग आ गया, मतलब ये मोयन यानी ऑयल का क्वांटिटी परफेक्ट है। आप यूज करेंगे गर्म पानी, ऐसे नॉर्मल पानी यूज नहीं करना है। गर्म पानी मैंने डाल रही हूँ, ये बहुत ही बढ़िया सा गर्म, मतलब गुनगुना पानी नहीं है, गर्म पानी मैंने डाल रही हूँ, तभी ये सॉफ्ट डो बनेगा और परफेक्ट क्रिस्पी बनेगा। तो थोड़ा थोड़ा ये पानी डाल के मैंने डो बना लेती हूँ। तो ये जो डो बनेगा थोड़ा सा सॉफ्ट बनेगा, बहुत ही ज़्यादा टाइट नहीं है, थोड़ा सा सॉफ्ट डो बनेगा तो तभी क्रिस्पी कुरकुरा बनेगा चकली। तो बहुत ही ज़्यादा टाइट डो नहीं बनाने में दिखा रही हूँ किस तरीका का डो बनाना है। तो देखिए बढ़िया सा परफेक्ट ये डो बन गया।
डो बनाने के टाइम एक बात ज़रूर ध्यान रखना है, ज़्यादा टाइट डो नहीं बनाना है। चलिए बढ़िया सा परफेक्ट डो बन गया। आप देखिए चोकली का जो साँचा मिलता है, मतलब हम लोग जैसे सेवी वगैरह बनाते हैं, सेब बनाते हैं, उसका साँचा ये मार्केट में अवेलेबल है। मैं पीतल का ये वाला साँचा यूज कर रही हूँ, आप चाहे तो स्टील का जो मिलता है वो भी यूज कर सकते हैं। थोड़ा सा ऑयल ब्रश कर लेते हैं और ये जो डो है इसके अंदर फिलअप कर लेते हैं। अगर बाइंडिंग परफेक्ट होगा तो ये चोकली भी मस्त बनेगा, मतलब फटेगा भी नहीं, टूटेगा भी नहीं। मैं दिखाऊंगी कितना आसानी से बना सकते हैं। अगर डो भी परफेक्ट होगा, मोयन का क्वांटिटी और बढ़िया सा होगा तो ये चोकली भी मस्त बनेगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे एक पॉलीथीन रख दिया ये स्लैब के ऊपर और इसके ऊपर बनाएंगे चोकली। बहुत सारा एक साथ में बना लेते हैं, उसके बाद इसको फ्राई करेंगे। आप चाहे तो थाली में भी इसको बना के रख दे सकते हैं पहले, उसके बाद फ्राई करना है। तो देखिए कितना मस्त ये निकल के आ रही है। परफेक्ट क्रिस्पी भी बनेगा इस मेजरमेंट के साथ अगर डो बनाएंगे तो। थोड़ा सा बेसन डालने से इसका बाइंडिंग भी परफेक्ट हो जाता है। तो ज़रूर इस तरीक़ा से वन फोर्थ कप जैसा चावल के आटा के साथ बेसन मिलाना है और बाइंडिंग परफेक्ट करना है। तो देखिए कितना मस्त आसानी से निकल के आ रही है, थोड़ी सी भी नहीं टूट रहे। आप चाहे तो साइज छोटा बड़ा कर सकते हैं, लेकिन शेप इसी तरीक़ा के बनाना है, क्योंकि ट्रेडिशनल जो चोकली यानी मुरुक्का होता है इस तरीक़ा से ही बनता है। तो मैंने ऐसा ही गोल गोल बना रही, आप चाहे तो लंबा लंबा भी बना सकते हैं। इस तरीके से देखिए मैंने पूरा चकली बना लिया, पूरा नहीं मतलब आधा डो मैंने पहले बना लिया, उसके बाद फ्राई करेंगे। तो मैंने एक उठा के भी दिखाती हूँ, थोड़ी सी भी ये टूटेगा नहीं, बहुत आसानी से फ्राई कर सकते हैं। तो देखिए कितना मस्त ये परफेक्ट चकली का शेप आ गया ना। आसानी से एक एक करके आप हाथों में उठा के इसको ऑयल में फ्राई कर सकते हैं। चलिए अब इस चकली को फ्राई करते हैं। चकली फ्राई करने के लिए ऑयल का टेम्परेचर मीडियम होना है, बहुत ही कम ऑयल में इसको नहीं डालना है। बहुत ही कम गर्म में अगर डालेंगे तो ये चकली टूट जाएगा। गैस का हीट मीडियम रख के मैंने बढ़िया सा चकली को फ्राई करेंगे। अगर बहुत ही कम हीट में चकली फ्राई करेंगे तो ज़्यादा कड़क हो जाएगा, क्योंकि चकली फ्राई करने के लिए टाइम भी ज़्यादा लगेगा। क्योंकि कम हीट में इसको फ्राई करेंगे तो टाइम भी ज़्यादा लगेगा, तो इसीलिए गैस का हीट मीडियम रख के चकली को फ्राई करना है। ऑयल का टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना है। तो एक तरफ होने के बाद देखिए दूसरा तरफ मैंने पलटा देती हूँ और थोड़ी देर में इसी तरीके के घुमा के घुमा के फ्राई करना है, ताकि ये जो चोकली है सब तरफ अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगा। चोकली फ्राई करने का खास तरीका ये है, ज़्यादा हाई हीट में बिल्कुल ही चोकली को फ्राई नहीं करना है। तो धीरे धीरे देखिए बढ़िया सा कलर चेंज होते जाएगा और एक भी चोकली इसमें टूटेगा भी नहीं और बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। क्रिस्पी इसीलिए बनेगा, फ्राई करने का तरीका ये है। और डो जो बनाई है उसमें ऑयल का क्वांटिटी परफेक्ट है और गर्म पानी डाल के हम लोग डो बनाया था, तो इसीलिए देखिए कितना मस्त और बढ़िया सा क्रिस्पी परफेक्ट चोकली बन गया। दूसरा बैच भी मैंने इसी तरीके से फ्राई कर लेती हूँ, लेकिन ऑयल का टेम्परेचर मीडियम होना है। एक भी चोकली टूटेगा भी नहीं और परफेक्ट बढ़िया सा कलर भी आएगा इस चोकली में। दूसरा बैच में मैंने इसी तरीके से फ्राई कर लिया। और साच मानी ये वाला चोकली ज़्यादा ऑयली भी नहीं होता है।
तो देखिए पूरा चकली मैंने बना लिया। आप चलिए मैंने तोड़ के भी दिखाती हूँ कितना क्रिस्पी बनी है, कितना आसानी से चकली टूट रहे हैं। तो देखिए बहुत ही हल्का हाथों से मैंने प्रेस किया, आसानी से चकली टूट रहे हैं। बहुत ही क्रिस्पी भी बनेगा, सिर्फ चावल के आटा से, ज़्यादा कुछ इंग्रेडिएंट ज़रूरत नहीं है। और एक मैंने तोड़ के भी दिखाती हूँ कितना क्रिस्पी बनी है। तो देखिए सो फ्रेंड्स, आप लोग भी इसी तरीके से चकली बनाए, रियली परफेक्ट बनेगा। I hope आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए।